Welcome to exam तक। आज है आठ अगस्त और आठ अगस्त दो हज़ार बीस से बनने वाले सभी मोस्ट इंपोर्टेंट करंट अफेयर्स के क्वेश्चन हम लोग इस वीडियो में डिस्कशन करने वाले हैं। साथ में मैं आपको हर एक क्वेश्चन के साथ में डिटेल में एक्सप्लेनेशन भी बताऊंगा, जिससे आपको करंट अफेयर्स के साथ साथ स्टैटिक्स जीके काफी ज्यादा इंप्रूव हो जाएगा। लास्ट में मैं आपसे एक सवाल भी पूछूंगा जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। तो वीडियो को पूरा और ध्यान से जरूर देखिए। इसकी क्विज और पीडीएफ आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगी, सो ज्वाइन कर लेना, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। पहला क्वेश्चन कौन सा है? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है पहला क्वेश्चन। आज का करंट अफेयर्स के वीडियो में काफी सारे क्वेश्चंस मोस्ट इंपोर्टेंट है, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। upsc का नया अध्यक्ष किसे बनाया गया? तो U P S C Union Public Service Commission, संघ लोक सेवा आयोग का भी वर्तमान में नया अध्यक्ष किसे बनाया गया है? तो प्रदीप कुमार जोशी को बनाया गया है नया अध्यक्ष। इनसे पहले थे अरविंद सक्सेना, जिनका कार्यकाल खत्म हो गया है, अभी बनाया गया प्रदीप कुमार जोशी को। तो ये आपको याद रखना मोस्ट इंपोर्टेंट है। अब upsc की फुल फॉर्म मैंने आपको बता दी। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? नई दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर है। इसकी स्थापना कब हुई थी? एक अक्टूबर उन्नीस सौ छब्बीस में इसकी स्थापना हुई थी। अब upsc का काम क्या है? तो upsc के वैसे तो कई सारे एग्जाम है, मेन काम क्या है? मेन जो एग्जाम्स होते हैं ना वो कंडक्ट करवाती है। आई ए एस हो गया, I P S हो गया, इसके अलावा भी एन डी ए, सी डी एस जैसे एग्जाम्स भी upsc लेता है। तो काफी सारे एग्जाम्स करवाती है upsc. के बारे में आपको ये बात याद रखनी है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं सेकंड क्वेश्चन की। भारतीय रेलवे ने वास्तविक समय की निगरानी के लिए ओ एच ई निगरानी ऐप लॉन्च किया है। तो वर्तमान में रेल मंत्री कौन है? तो ओ एच ई क्या है? तो ओ एच ई है ओवरहेड इक्विपमेंट इंस्पेक्शन निगरानी ऐप, यानी कि ये जो है भारतीय ट्रेन में वास्तविक टाइम की जानकारी के लिए, यानी कि भारतीय ट्रेनों को आपको पता है बहुत ज्यादा लेट होती है, तो ट्रेनों के लेट होने से रोकने के लिए जो है ये एप्लीकेशन लॉन्च किया है। इससे जो है ना ट्रेनों के लेट होने की पूरी डिटेल, रियल टाइम डिटेल पता चल जाएगी, जिससे जो है ट्रेन लेट होने में काफी कम होगा एंड ये सब जो है टाइम पर हो जाएगा, ठीक है ना। अभी एक जुलाई दो हज़ार बीस को एक रिकॉर्ड बना था। क्या रिकॉर्ड बना था? भारतीय रेलवे की सभी ट्रेनें हंड्रेड परसेंट अपने टाइम शेड्यूल पर रही थी। हालांकि एक जुलाई को सिर्फ दो सौ ट्रेनें ही काम पर कर रही थी, लेकिन दो सौ ट्रेन भी पूरी तरह से टाइम पर थी, ठीक है ना। तो अभी प्रेजेंट टाइम में रेल मंत्री कौन है? पीयूष गोयल जो है प्रेजेंट टाइम में रेल मंत्री, ये आपको याद रखना इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना है। अभी रेलवे बोर्ड है, तो रेलवे बोर्ड के अध्यक्ष कौन है? वी के यादव रेलवे बोर्ड के अध्यक्ष है, वो आपको याद रखना है। भारतीय रेलवे में कितने जोन है? तो अट्ठारह जोन है। अठारहवें जोन का मुख्यालय कहाँ था? विशाखापट्टनम में इसका मुख्यालय है, ये भी आपको याद रखना है। रेलवे की शुरुआत कब हुई थी? अठारह सौ तिरपन में भारत में रेलवे की शुरुआत हुई थी, बॉम्बे से ठाणे के बीच में। ये सभी बातें आपको याद रखनी है मोस्ट इंपोर्टेंटली। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं तीसरे क्वेश्चन की।
ये भी क्वेश्चन मोस्ट इंपोर्टेंट है। upsc के अध्यक्ष की तरह ही भारत का नया चौदहवां cag किसे नियुक्त किया गया? तो चौदहवां नया cag किसे नियुक्त किया गया? cag क्या है? कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल, नियंत्रक और महालेखा परीक्षक, ठीक है ना। तो ये होता है चौदहवां अभी cag बनाया गया है गिरीश चंद्र मुर्मू को। गिरीश चंद्र मुर्मू का नाम आपने कल के वीडियो में सुना होगा, जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल थे जिन्होंने इस्तीफा दे दिया और अभी इनको बनाया गया है cag, ठीक है ना। इनसे पहले राजीव महर्षि थे, इनका कार्यकाल खत्म हो रहा है और अभी इन्हें बनाया गया है गिरीश चंद्र मुर्मू को, ठीक है ना। तो ये आपको याद रखना। अभी जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल किसे बनाया गया है? तो उसे बनाया गया है मनोज सिन्हा को, ठीक है ना, ये आपको याद रखना। गिरीश चंद्र मुर्मू जो है नाइनटीन एटी फाइव बैच के आई ए एस अधिकारी हैं एंड जब गुजरात में प्रधानमंत्री मोदी जी मुख्यमंत्री थे उस समय मोदी जी के प्रधान सचिव भी रह चुके हैं गिरीश चंद्र मुर्मू। अब cag का हेडक्वार्टर कहाँ है? तो नई दिल्ली में cag का हेडक्वार्टर है। इसकी स्थापना कब हुई? तो अठारह सौ अट्ठावन में स्थापना हो गई थी cag की, ठीक है ना, कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल। तो ये सभी बातें आपको मोस्ट इंपोर्टेंटली याद रखना। फ्रेंड्स, ये जो करंट अफेयर्स के वीडियो होते हैं ये आपके सभी एग्जाम्स के लिए मोस्ट इंपोर्टेंट होते हैं, चाहे आप लोग किसी भी एग्जाम को देने जाओ, S S C, banking, railway, P C S, air force, navy, कोई भी एग्जाम देने जाओ, क्योंकि इसमें आपको करंट अफेयर्स तो मिलता ही है, साथ में काफी ज्यादा स्टैटिक्स जीके मिलता है जो आपके सभी एग्जाम्स के लिए मोस्ट इंपोर्टेंट है। तो वीडियो को डेली जरूर देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिए एंड डेली वीडियो को जरूर देखिए, सभी के साथ शेयर भी जरूर कीजिए। चलिए नेक्स्ट बात करें चौथे क्वेश्चन की। पुलित्जर पुरस्कार विजेता उपन्यास शर्ली एन ग्रो का हाल ही में निधन हो गया, वह किस देश के? तो शर्ली एन ग्रो जो हाल ही में उनका निधन हो गया, उपन्यासकार थे, वो किस देश के थे? तो अमेरिका के थे, ठीक है ना, अमेरिका देश के संबंधित थे, उपन्यासकार थे जिनका हाल ही में निधन हो गया। पुलित्जर पुरस्कार मिल चुका है। पुलित्जर पुरस्कार क्या होता है? साहित्य में जो है नोबेल पुरस्कार के बाद सबसे बड़ा पुरस्कार है पुलित्जर पुरस्कार। अब अमेरिका की बात है तो अमेरिका की राजधानी क्या? वॉशिंगटन डी सी यहाँ की राजधानी है। राष्ट्रपति कौन है अमेरिका के? डोनाल्ड ट्रंप राष्ट्रपति है। एंड मुद्रा क्या है? अमेरिकी डॉलर है। अभी अमेरिका जो ओपन स्काई ट्रीटी से बाहर हो गया था, अमेरिका ने डब्ल्यू एच ओ से भी संबंध तोड़ दिए थे। तो ये दो बातें आपको अमेरिका के बारे में याद रखनी है। अमेरिका में जो है दो हज़ार बीस में इलेक्शन होने ने, और अमेरिका में इलेक्शन जो है हर चार साल बाद होते हैं, हमारे यहाँ पर पांच साल बाद होते हैं, वहां पर हर चार वर्ष बाद इलेक्शन होते हैं, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट बात करें पांचवें क्वेश्चन की। डब्ल्यू टी एफ स्पोर्ट्स ने किसे अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया? तो डब्ल्यू टी एफ स्पोर्ट्स ने किसे अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया? तो ये बनाया सुरेश रैना और हरमनप्रीत कौर को। तो डी और ए और बी दोनों है, ठीक है ना, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। ओके, सुरेश रैना और हरमनप्रीत कौर को बनाया ब्रांड एम्बेसडर। अब दो ब्रांड एम्बेसडर बन सकते हैं तो बिल्कुल बन सकते हैं। इनसे पहले मैंने आपको बताया था जे एस डब्ल्यू ने अपना ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया था? तो सुनील छेत्री और सौरव गांगुली को बनाया था। इसी तरह से इन्होंने बनाया सुरेश रैना और हरमनप्रीत कौर को। ओके, तो ये आपको याद रखना है।
चलिए नेक्स्ट बात करें छठे क्वेश्चन की, राष्ट्रीय हथकरघा दिवस नेशनल हैंडलूम डे कब मनाया जाता है? तो नेशनल हैंडलूम डे मनाया जाता है प्रत्येक वर्ष सात अगस्त को, ठीक है ना, ये आपको याद रखना है। अब ये सात अगस्त को ही क्यों मनाया जाता है, तो इसके पीछे की भी स्टोरी मैं आपको बता देता हूं। जब नाइनटीन ओ फाइव में उन्नीस सौ पाँच में बंगाल का विभाजन किया था तो सात अगस्त को यह स्वदेशी आंदोलन की शुरुआत की थी कि अब बाहर का नहीं अपनाना है, हमें कोई भी चीजें स्वदेशी अपनानी है। तो उसी से राष्ट्रीय हथकरघा दिवस जो है प्रत्येक वर्ष सात अगस्त को मनाया जाता है। एंड जो है भारत सरकार द्वारा ये हथकरघा उद्योग के महत्व के बारे में जागरूकता पैदा करने के लिए सात अगस्त को राष्ट्रीय हथकरघा दिवस के रूप में घोषित किया गया है। अब ये पहला हथकरघा दिवस कब मनाया गया था? तो दो हज़ार पंद्रह में मनाया गया था। सात अगस्त दो हज़ार पंद्रह को नरेंद्र मोदी ने चेन्नई के मद्रास यूनिवर्सिटी से इसका उद्घाटन किया था, ठीक है ना। तो ये भी आपको याद रखना, दो हज़ार पंद्रह से ये डे मनाया जा रहा है, ज्यादा ये ओल्ड नहीं है, लेकिन इंपॉर्टेंट है आपके लिए एग्जाम के लिए, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट बात करें सातवें क्वेश्चन की, भारतीय रेलवे ने अब किस तरह की नई रेल सेवा शुरू की है? तो अभी इंडियन रेलवे ने हाल ही में किसान रेल की शुरुआत की है, ठीक है ना। किसान रेल क्या है? ये जो किसान के जो जल्दी खराब होने वाले फल सब्जियां होती है उनको जल्दी से जल्दी मार्केट तक पहुंचाने में, या और भी जो भी किसानों की चीजें होती है उनको जल्दी से एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाने में ये किसान रेल का काम लिया जाएगा, ठीक है ना। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट ये कदम है किसान रेल, ठीक है ना, भारतीय रेलवे का। अब भारतीय रेलवे ने जो है पहली किसान रेल कहां से चली थी, तो ये भी इंपॉर्टेंट होगा। भारत की पहली किसान रेल जो है महाराष्ट्र के नासिक के देवलाली से बिहार के दानापुर के बीच चली थी। तो मैंने आपको बिहार एंड महाराष्ट्र तो याद रखना ही है, इसके अलावा नासिक से दानापुर के बीच में चली, ये आपको याद रखना, ठीक है ना। चलिए उसके बाद इसका उद्घाटन किसने किया, तो केंद्रीय कृषि मंत्री कौन है? नरेंद्र सिंह तोमर, उन्होंने और रेल मंत्री पीयूष गोयल दोनों ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से इस ट्रेन को रवाना किया, ठीक है ना। ये आपको याद रखना, कृषि मंत्री कौन है? नरेंद्र सिंह तोमर और रेल मंत्री पीयूष गोयल, मैंने आपको ऊपर बताया था, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं आठवें क्वेश्चन की, खुदरा विक्रेताओं के लिए दुकान बीमा शुरू करने के लिए भारतीय एक्सा के साथ किसने साझेदारी की है? तो अभी जो है भारतीय एक्सा के साथ साझेदारी की है एयरटेल पेमेंट बैंक ने। ये क्या होगा? दुकानों के लिए बीमा होगा। जो भी दुकाना होती है अलग अलग तरह के किराना वगैरह जो भी दुकान होती है, अगर उनमें कुछ चोरी हो जाए या उसमें आग लग जाए या और भी किसी तरह से भूस्खलन में या फिर कोई किसी आंदोलन में किसी उस दुकान को नुकसान हो जाए तो उसमें लोन मिलेगा। दो से पच्चीस लाख के लोन का प्रावधान किया गया है इसमें, इसके तहत, ठीक है ना। तो ये आपको याद रखना है। खुदरा विक्रेताओं के लिए है दुकान बीमा योजना जो कि भारतीय एक्सा और एयरटेल पेमेंट बैंक ने मिलकर ये शुरू किया है, ठीक है ना। अब एयरटेल पेमेंट बैंक के एम डी एंड सी ई ओ कौन है प्रेजेंट टाइम में, ये इंपॉर्टेंट होगा। तो अनुब्रत विश्वास जो है एयरटेल पेमेंट बैंक के एम डी एंड सी ई ओ हैं। इसका हेडक्वार्टर कहां है? तो नई दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर है एयरटेल पेमेंट बैंक का। एंड भारतीय एक्सा जनरल इंश्योरेंस के एम डी एंड सी ई ओ है संजीव श्रीनिवासन एंड इसका हेडक्वार्टर है बॉम्बे में। ओके, ये आपको याद रखना है। तो सभी बातें जो भी मैं आपको साथ में बताता हूं मोस्ट इंपोर्टेंट होती है। चलिए नेक्स्ट बात कर रहे हैं नाइन्थ क्वेश्चन की, किस राज्य ने नई इलेक्ट्रिकल व्हीकल पॉलिसी लॉन्च की है? तो अभी जो है नई दिल्ली ने, मतलब दिल्ली गवर्नमेंट ने जो है पॉल्यूशन को कम करने के लिए, रोजगार को बढ़ावा देने के लिए एंड स्किल को बढ़ावा देने के लिए नई इलेक्ट्रिकल व्हीकल पॉलिसी लॉन्च की है दिल्ली सरकार ने, ठीक है ना, ये आपको याद रखना है। अब दिल्ली सरकार ने इसको लॉन्च किया तो दिल्ली के प्रेजेंट टाइम में सी एम कौन है? तो सी एम है अरविंद केजरीवाल। इसके एल जी कौन है? तो एल जी है अनिल बैजल, ये आपको याद रखना है। दिल्ली में विधानसभा की सीटें कितनी है? तो सत्तर विधानसभा की सीटें हैं, सात लोकसभा की सीटें हैं और तीन राज्यसभा की सीटें हैं, तो ये भी आपको याद रखना है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं दसवें क्वेश्चन की। हाल ही में किस देश की संसद ने सरकारी उपकरणों पर टिकटॉक के इस्तेमाल पर पाबंदी लगा दी है? तो अभी अमेरिकन संसद ने बिल पास कर दिया है जिसके तहत जो है सरकारी जो भी कर्मचारी होगा उनके लिए टिकटॉक बैन हो जाएगा, वो टिकटॉक यूज नहीं कर पाएंगे। टिकटॉक आपको पता है चाइनीज है, चाइनीज ऐप है एंड इंडिया में ऑलरेडी बैन हो चुका है, ठीक है ना। तो अभी ये जो बिल है डोनाल्ड ट्रंप के पास साइन के लिए जाएगा। अगर डोनाल्ड ट्रंप इस पर साइन करते हैं तो ये टिकटॉक जो है सरकारी कर्मचारियों के लिए अमेरिका में बैन हो जाएगा, लेकिन धीरे धीरे पूरे अमेरिका में भी बैन होने वाला है, ठीक है ना। तो इतने थे पूरे के पूरे दस इंपॉर्टेंट Current Affairs के क्वेश्चन जो आपके सभी एग्जाम्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अब बात करता हूं मैं कल के सवाल का आंसर एंड आज का नया सवाल पूछता हूं। कल मैंने क्वेश्चन कौन सा पूछा था? एच डी एफ सी bank के नए सी ई ओ कौन बने? तो एच डी एफ सी bank के नए सी ई ओ बने शशिधर जगदीशन, ये आपको याद रखना है। शशिधर जगदीशन जो है एच डी एफ सी bank के अभी नए सी ई ओ बने, इनसे पहले आदित्य पुरी थे एंड ये बने शशिधर जगदीशन, ठीक है ना। अब आज का क्वेश्चन कौन सा है? किस केंद्र शासित प्रदेश ने ई ज्ञान मित्र ऐप लॉन्च किया? तो कल के वीडियो में हमने पूरी जानकारी दी थी ई ज्ञान मित्र ऐप के बारे में, अगर वो वीडियो नहीं देखा तो देख लीजिए, अगर देख लिया तो फिर इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। वीडियो को यार लाइक करना है, शेयर करना सभी व्हाट्सएप, टेलीग्राम, फेसबुक में एंड चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा लेना है ताकि आपको हर नई जानकारी सबसे पहले मिल सके। पी डी एफ क्विज के लिए टेलीग्राम पर जाना। मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।